तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में कक्षा नौवीं के प्रश्नावली 4.2 में जितना भी प्रश्न है चारों क्वेश्चन को चारों क्वेश्चन को इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं बहुत ही आसान भाषा में। जैसे कि आप लोग को पता होगा कि आप लोग का NCERT बुक चेंज हो चुका है, ये new NCERT बुक है जो सेशन 2023-24 का है, तो देख सकते हैं। तो आइए इस वीडियो में सारे क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो ये पहला क्वेश्चन है 4.2 का, कहा है कि निम्नलिखित विकल्पों में कौन सा विकल्प सही है और क्यों, यानी y बराबर थ्री एक्स प्लस फाइव, यानी एक समीकरण दिया गया है और आपके पास ऑप्शन है तीन को, एक अद्वितीय हल है इस समीकरण का, या केवल दो हल है इस समीकरण का, या अपरिमित रूप से अनेक हल है। क्वेश्चन को आप समझिए, जैसे y बराबर थ्री एक्स प्लस फाइव है, अगर मान के चलिए हम y बराबर एक रखते हैं, है कि नहीं, तो ये प्लस फाइव इधर आके माइनस फाइव हो जाएगा और ये गुना तीन इधर आके भागे तीन हो जाएगा। इस प्रकार से x का मान पाँच में गया तो माइनस चार बटे तीन निकला, माइनस चार बटे तीन निकला। अगर मान के चलिए हम x का मान दो रखते हैं, x का मान कितना रखते हैं, दो रखते हैं, कुछ भी रख सकते हैं, दो रखते हैं, तो कितना हो जाएगा, तीन दूना छः और पाँच कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। देखिए एक बार यहाँ निकला आंसर चार बटे तीन और यहाँ निकला एक बार y का मान ग्यारह, एक बार x का मान यदि हम तीन रखेंगे तो कुछ भी निकल सकता है, चार रखेंगे तो और कुछ भी निकल सकता है। इसका मतलब इसका जो मान है एक अद्वितीय हल नहीं है, अद्वितीय हल मतलब केवल एक हल, तो क्या सबका आंसर एक आ रहा है? नहीं, तो इसका एक अद्वितीय हल तो नहीं होगा, केवल दो हल। क्या किसका दो एक आंसर आएगा और भी आंसर आएगा। कैसे, कहे कि एक बार हम x का मान हम तीन रखेंगे तो क्या आंसर आएगा, ध्यान से देख लीजिए, तो तीन तीन नौ और पाँच कितना आ गया, चौदह आ गया। देखिए इसका अलग आंसर आ गया, तो इसका दो हल भी नहीं है, इसका मतलब इसका आंसर जो होगा अपरिमित रूप से अनेक हल होगा। इसका ऑप्शन नंबर एक is correct answer हो जाएगा। इसका सेकंड क्वेश्चन है कि निम्नलिखित समीकरणों में से प्रत्येक समीकरण के चार हल लिखिए। आपको चार हल लिखने के लिए कहा गया है, ये जो आपको समीकरण दिया गया है इसका चार चार हल लिखना है। तो सबसे पहले हम पहला हल लिख देते हैं। मान के चलिए इसमें x का मान रखिए या y का मान रखिए, आप कोई वाला भी मान रख सकते हैं। चलिए हम x का मान रखते हैं या y का मान रखते हैं। चलिए हम x बराबर सबसे पहले जीरो रख देते हैं। तो देखिए टू एक्स प्लस वाई बराबर सात, x का मान क्या रखें, जीरो, तो यहाँ जीरो हो जाएगा, प्लस वाई सात, दो गुना जीरो तो जीरो हो जाएगा, प्लस वाई बराबर सात। तो y का मान निकालेंगे, ये प्लस जीरो उधर जाके माइनस जीरो, जीरो तो खत्म हो जाता है। यानी ये पहला हल हो गया। आपको चार गो हल लिखने के लिए कहा गया। X बराबर जीरो रखें। चलिए एक बार हम x बराबर एक रखते हैं। X बराबर कितना रखते हैं, एक, x बराबर एक रखने पर तो चलिए टू एक्स प्लस वाई बराबर सात, हम x का मान एक रखेंगे तो y बराबर सात, दो गुना एक दो प्लस y बराबर सात, y का मान निकालेंगे, ये प्लस दो उस साइड जाएगा तो माइनस दो हो जाएगा, और फिर सात में दो जाएगा तो कितना बचेगा, पाँच। ये आपका दूसरा हल हो गया। आपको चार हल लिखने के लिए कहा गया है, ये दो हल लिखाया है अभी। चलिए अभी x बराबर हम तीन रखते हैं, कुछ भी रख सकते हैं आप, y भी, यहाँ y का मान भी रख सकते हैं, इसे दिक्कत नहीं है, हम केवल x का मान रख रहे हैं। तो टू एक्स प्लस वाई बराबर सात, तो x का मान क्या रखना है, तीन प्लस वाई बराबर सात, तो तीन दूनी कितना हो जाएगा, छः, वाई बराबर सात। तो y का मान निकालेंगे, ये प्लस छः उधर जाके माइनस छः घटेगा तो कितना बचेगा, एक। तो ये तीसरा हल हो गया। अब चौथा हल रखते हैं, x बराबर चार रखने पर, तो टू एक्स प्लस वाई बराबर सात, x का मान चार रखना है इस बार, बराबर सात, चार दूनी आठ, अब ये प्लस आठ बराबर के उधर जाएगा तो हो जाएगा माइनस आठ, और सात में आठ जाएगा तो माइनस एक बचेगा, है ना, आठ में सात जाएगा तो माइनस एक बचेगा। ये आपका हो गया चौथा हल। तो इस प्रकार से आपको लिखना है। तो हम चार गो हल लिख दिए है ना, इसमें भी लिखना है, लेकिन इसमें पाई का मान बैठाना नहीं है, इसमें जैसे का तैसे रखना है। समझिए, मान लेते हैं कि y का मान हम एक रखते हैं, चाहे x का मान हम इसको एक रखते हैं, तो देखिए कुछ भी हो सकता है। चलो x बराबर एक रखने पर, तो चलिए pi into x plus y बराबर नौ, तो पाई इंटू एक, क्योंकि x का मान एक रखे हैं, बराबर नौ, तो पाई गुणाई करेंगे तो पाई प्लस वाई बराबर नौ, y का मान निकालेंगे, ये प्लस पाई उधर जाके माइनस पाई, तो ये y का मान एक बार निकल गया, तो ये हल हो गया। चलिए एक बार x का मान हम टू रख के देखते हैं, क्या रखेंगे, टू रख के देखते हैं। तो x बराबर टू रखने पर, तो pi into x plus y बराबर नौ, pi into two plus y बराबर नौ, दो गुना पाई, दो पाई हो जाएगा यहाँ पर, प्लस वाई का वाई। अब ये टू पाई प्लस में उधर जाके टू पाई माइनस में, ये दूसरा हल हो गया। इसका आंसर कभी नहीं मिल सकता है ना, याद रखिएगा। चलिए तीसरा लिखते हैं, x बराबर तीन रखने पर, तो पाई एक्स प्लस वाई बराबर नौ, पाई का मान पाई और x का मान तीन, प्लस वाई बराबर नौ, तो तीन गुना पाई तीन पाई प्लस वाई बराबर नौ, वाई का मान निकालेंगे प्लस तीन पाई बराबर के उधर जाके माइनस तीन पाई, ये तीसरा हल निकल गया। अब चौथा हल निकालते हैं, x बराबर क्या रखने पर, चार रखने पर, तो pi into x plus y बराबर नौ, तो पाई का पाई एक्स का मान रखेंगे चार प्लस वाई बराबर नौ, चार गुनी पाई बराबर चार पाई हो जाएगा, बराबर नौ प्लस वाई नौ, तो y का मान निकालेंगे ये प्लस चार पाई बराबर को उधर जाके माइनस चार पाई, ये आपका चौथा हल निकल गया। तो केवल चार चार हल लिखने के लिए कहा गया था, तो चार हल तो लिखा गया। चलिए तीसरा का भी चार चार हल लिखते हैं। चलिए इसमें हम इसमें y का मान रखते हैं ताकि x का मान ऑटोमेटिक निकल जाएगा। Y का मान हम जीरो रखते हैं, तो x बराबर चार और y का मान क्या है, जीरो रखें, तो x का मान क्या निकल जाएगा, चार गुनी जीरो बराबर जीरो निकल गया। ये पहला हल हो गया। चलिए अब y का मान हम एक रखते हैं, तो x बराबर चार गुनी y, तो चार का चार और x का मान क्या रखना है, एक, तो x का मान कितना निकल गया, चार निकल गया, चार एकम चार। चलिए अब हम x सॉरी y का मान हम रखते हैं दो रखते हैं, तो x बराबर चार वाई ये समीकरण है, तो x का मान कितना, y का मान दो रखना है, तो x y का मान दो रखें, तो x का मान कितना निकलेगा, आठ रखते हैं, चार दूनी आठ हो गया ना, ये हो गया आपका तीसरा हल। चलिए y का मान आप चार रखते हैं, तो x बराबर चार वाई ये समीकरण है, y का मान चार रखना है, तो चार चौके कितना निकल जाएगा, सोलह। ये चौथा हल निकल गया। तो आपको केवल चार चार हल लिखने के लिए कहा गया था, तो चार हल तो कंप्लीट हो गया। आप देख के नोट डाउन भी कर सकते हैं। चलिए अब इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन में कहा गया कि बताइए कि निम्नलिखित हलों में कौन कौन समीकरण x माइनस टू वाई बराबर फोर के हल है और कौन कौन नहीं है। एक समीकरण दिया गया है x माइनस टू वाई बराबर फोर, तो पूछा है कौन कौन हल है और कौन कौन नहीं है। तो चलिए इसको जांच कर लेते हैं। तो ध्यान से देखिए, इसमें निर्देशांक दिया गया है जीरो कॉमा टू। आपको जैसे पता होगा कि जीरो जो होता है x का मान होता है और y का मान जो होता है टू, यानी पहले वाला x होता है बाद वाला y होता है, आपको पता होगा। समीकरण में क्या है, x माइनस टू वाई बराबर फोर। तो आपको मान पुटिंग करके देखना पड़ेगा ये वाला, है ना। देखते हैं दोनों तरफ बराबर आता है या नहीं। x का मान रखना है जीरो और y का मान रखना है दो, बराबर कितना आएगा चार। तो जीरो का जीरो माइनस दो दूनी चार बराबर चार आ गया। अब इधर कितना आएगा, माइनस चार आएगा बराबर चार आएगा, क्योंकि जीरो में चार घटाएंगे चार आएगा। क्या दोनों तरफ बराबर है? तो नहीं, तो लिखेंगे, इसमें पूछा ना कौन कौन समीकरण हल नहीं है, तो लिखेंगे यह हल नहीं है, लिखेंगे डायरेक्ट लिख देंगे हल नहीं है, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से दूसरा वाला जांच करना है। देखिए शुरू वाला x का मान होता है तो x का मान टू हो जाएगा और y का मान जीरो। समीकरण में क्या है, x माइनस टू वाई बराबर फोर, x का मान कितना है दो है, माइनस y का मान कितना है जीरो है, बराबर चार। तो देखिए दो और जीरो गुना करेंगे तो कितना आएगा जीरो बराबर चार, और दो में जीरो घटाएंगे कितना हो जाएगा दो बराबर चार। तो देखिए इसमें भी दोनों तरफ बराबर है नहीं, तो लिखेंगे यह हल नहीं है, हल नहीं है। थर्ड नंबर है, देखिए x का मान कितना है चार है और y का मान कितना है जीरो है। इसको सॉल्व कर लेते हैं। समीकरण है x माइनस टू वाई बराबर फोर, x का मान है चार माइनस टू, y का मान है जीरो बराबर फोर।
चार माइनस टू गुना जीरो यहाँ पर जीरो हो जाएगा बराबर फोर, चार में जीरो जाएगा तो चार बचेगा और इधर चार का चार, तो यह हल है, लिखेंगे हल है, क्योंकि दोनों तरफ क्या आ गया, बराबर आ गया तो हल है। अगर दोनों तरफ बराबर नहीं आया तो हल नहीं होगा, है ना। इसका फोर्थ पार्ट देखते हैं। फोर्थ पार्ट में root two comma four root two यानी एक्स का मान आपका हो जाएगा रूट टू और वाई का मान हो जाएगा फोर रूट टू हो जाएगा। समीकरण है एक्स माइनस टू वाई बराबर फोर, एक्स का मान रूट टू रखना है, चलिए रूट टू रखते हैं, और वाई का मान रखना है फोर रूट टू, तो फोर रूट टू बराबर फोर। तो देखिए रूट दो का रूट दो रखेंगे, माइनस का माइनस रहेगा। देखिए ये रूट दो जो है ये चार के साथ गुना होगा तो दो चौकी आठ और रूट दो का रूट दो। देखिए यहाँ आठ रूट दो और यहाँ एक रूट दो घटेगा तो बचेगा माइनस सात रूट दो, क्योंकि आठ बड़ा है इसके लिए माइनस लगेगा, बराबर चार। दोनों तरफ बराबर नहीं है तो लिखेंगे हल नहीं है, हल नहीं है। लास्ट क्वेश्चन है पांचवा नंबर का, तीसरा का, इसमें x का मान भी एक दिया है, y का मान भी एक दिया है। समीकरण x माइनस टू वाई बराबर फोर, तो x का मान एक और y का मान भी एक, तो इसको सॉल्व करो, टू एकम टू बराबर फोर, दो में एक गया तो माइनस एक बराबर फोर, तो लिखेंगे हल नहीं है, हल नहीं है। तीन नंबर का कंप्लीट आंसर आपका हो गया, केवल आपको जांच करना था, है ना। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर कहा गया कि k का मान ज्ञात कीजिए जबकि x बराबर दो और y बराबर एक, समीकरण two x plus three y बराबर k का एक हल है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इसमें कहा गया कि x का मान यदि टू है और y का मान एक है, तो इसमें आपको इस समीकरण में जो k जो दिख रहा है इसका मान निकालना है। समीकरण क्या है, two x plus three y बराबर k। पता है आपको x का मान, देखिए यहाँ पर दो दिया गया तो यहाँ दो रखेंगे, प्लस देखिए y का मान यहाँ पर एक दिया गया तो यहाँ पर हम एक रखेंगे, बराबर k का k, दो दूनी गुना करेंगे तो चार और तीन एकम तीन बराबर k, चार तीन कितना हो गया सात बराबर k। या तो ऐसे लिखिए या तो k बराबर सात लिखिए, दोनों बात क्या है एक ही है, यानी k का मान क्या निकल गया सात निकल गया। तो इस प्रकार से फोर नंबर भी क्वेश्चन खत्म हो गया। तो इस prashnawali में जितना भी क्वेश्चन था सभी क्वेश्चन को हम कवर किए। आशा करते हैं कि सभी क्वेश्चन को आप समझ गए होंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।